हेलो दोस्तों, मैं गुफरान उस्मानी आप सबका अपने YouTube channel MG exam cracker पर स्वागत करते हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमने त्रिकोणमिति की दो वीडियोज ऑलरेडी डाल चुकी हैं और आज का जो टॉपिक है वो एंगल जो चतुर्थांश पर मान होते हैं 360 डिग्री तक, उनको हम कैसे निकालते हैं। 0 से 90 डिग्री, 90 से 80 डिग्री, 80 से 270, किसी भी कोणों का मान हम कैसे चतुर्थांश पर निकालते हैं उसके बारे में आज सीखेंगे, उसके कॉन्सेप्ट को सीखेंगे। दोस्तों, अगर हमारी पहली और दूसरी वीडियो को आपने नहीं देखा है तो ज़रूर उसको देखें, क्योंकि उनमें उस बेसिक कॉन्सेप्ट को बताया है जो क्रमवार से हम आपको त्रिकोणमिति में आगे बढ़ाते हुए ले चल रहे हैं। तो चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आपने सीखा होगा कि चतुर्थांश क्या होता है, किसी भी प्लेन पे कितने डिग्री का कोण बनाया जा सकता है, कितना बनता है। तो आप जानते हैं कि किसी भी प्लेन पर 360 डिग्री का कोण बनता है, यानी कि एक बार हम किसी भी चक्कर को लगा लें, गोला बना दें, तो हमारा कितने का कोण बन जाएगा, 360 डिग्री हम घूम जाएंगे। अब जब हम इसको चार भागों में डिवाइड कर देते हैं, और जैसे आप जानते हैं कि पूरा पश्चिम, उत्तर, दक्षिण चार दिशाएं होती हैं, वैसे इनको चार भागों में जब बांटते हैं तो इसको हम एक्स एक्सिस कहते हैं और इसको हम एक्स डैश एक्सिस, इसको हम वाई एक्सिस और इसको वाई डैश एक्सिस। डैश का मतलब क्या होता है कि इसको हम कहते हैं एक्स अक्ष की धन दिशा, यानी कि ये कैसी दिशा होगी, धन दिशा होगी, और ये कैसी दिशा होगी, एक्स अक्ष की ऋण दिशा होगी। तो सिर्फ ये होता है कि ये एक्स अक्ष की धन दिशा और डैश का मतलब एक्स अक्ष की ऋण दिशा, मतलब डैश जो होगा वो इस बात को रिप्रेजेंट कर रहा होगा कि ये ऋणात्मक है। ऐसे y जो होगा आपका, ये भी धन दिशा होगी और ये y dash जो होगी y अक्ष की ऋण दिशा होगी। अब देखिए इनमें क्या होता है कि जब हम किसी प्लेन को चार भागों में डिवाइड करते हैं बराबर, तो यहाँ पर देखिए 90 डिग्री का कोण बनता है। कितने का, 90 90 90, यानी कि 360 को चार भागों में बांटेंगे तो 90 चार बार बनेगा। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा ये एक्स एक्सिस है, यानी कि एक्स अक्ष की धन दिशा है, यहाँ से जब हम चालू करके वाई एक्सिस पर पहुँचते हैं तो हमारा कोण कितना हो जाता है, 90 डिग्री। और जब यहाँ दूसरे में एक्स डैश एक्सिस पर पहुँचते हैं तो यहाँ पर 180 डिग्री, उसके बाद में वाई डैश पर तो यहाँ पर 270 डिग्री, और फिर जब एक्स अक्ष तक पहुँच आते हैं तो यहाँ पर 360 डिग्री, मतलब हम एक चक्कर पूरा कर लेते हैं। तो दोस्तों इनमें क्या होता है कि जब हम मान निकालते हैं किसी भी डिग्री के, जैसे साइन 120 डिग्री का, तो यहाँ पर हम चतुर्थांश को ध्यान में रखते हुए उनका मान निकालते हैं, इसलिए इसका ज्ञान होना हमें ज़रूरी है। तो दोस्तों क्या करेंगे, कि जो आपका यहाँ से होगा पहला 90 डिग्री, इसको हम प्रथम चतुर्थांश, इसको हम द्वितीय और इसको तृतीय और इसको हम क्या कहते हैं चतुर्थ। यानी कि पहले में अगर आप हैं, दूसरे में, तीसरे में, चौथे में, यानी पहले चतुर्थांश, दूसरे चतुर्थांश, तृतीय चतुर्थांश और चौथे चतुर्थांश। तो पहले चतुर्थांश में क्या होता है कि 0 से 90 डिग्री तक होता है और दूसरे में 90 से कितने से 90 से 180 तक होता है और तीसरे में क्या होता है 180 से 270 तक होता है और चौथे में आपका 270 से 360 और एक सर्किल पूरा हो जाता है। अब देखिए इनमें और चीज़ों को सीखना क्या है कि जब हम जानते हैं कि साइन 90 का मान हमने पिछली वीडियो में आपको बताया है कि 0 से लेकर 90 डिग्री तक मान को कैसे निकाला जाता है और उनको आपने याद कर लिया होगा। अब देखिए यहाँ पर क्या होता है कि साइन 90 तक या Cos 90, Tan 90 कुछ का भी नाम अगर मान पूछा जाए तो आप आसानी से, जो आपको मैंने कल एक सीरीज दिखाई थी और उसमें 90 डिग्री तक मान है, आप आसानी से बता सकते हैं कि अगर साइन 60 का मान आपसे पूछा जाए तो आप आसानी से बता देंगे √3/2। लेकिन अगर जब आपसे पूछा जाए कि साइन 120 डिग्री का मान क्या होगा तो आपको नहीं बताया गया है कि साइन 120 डिग्री का मान क्या होता है। तो इसको निकालने के लिए इस चतुर्थांश की आवश्यकता पड़ती है। 90 तक तो आपको चतुर्थांश, असल में वो भी एक चतुर्थांश पहले में होता है, लेकिन जब इससे ज़्यादा होगा तो कैसे आप निकालेंगे। जैसे साइन या काट 190 डिग्री होगा तो हम कैसे निकालेंगे। तो दोस्तों इसको निकालने के लिए इसकी आवश्यकता पड़ेगी, लेकिन उससे पहले हम ये समझते हैं कि इनमें कुछ चीज़ें हैं। जो पहला चतुर्थांश है उनमें सबका मान प्लस होता है आपको एक, और दूसरे चतुर्थांश में क्या होता है कि साइन का मान जो होता है और साइन का उल्टा Cosec थीटा, इन दोनों का मान क्या होता है, प्लस होता है। और तीसरे में Tan, यानी कि Tan theta और कॉट थीटा कोई भी हो, इन दोनों का मान क्या होगा, प्लस होगा। बाकी जितने बचे वो क्या होंगे, ऋणात्मक होंगे। उसके बाद में यहाँ पर क्या होगा, कॉस थीटा, कॉस का उल्टा सेक थीटा, यानी कि कॉस थीटा सेक थीटा का चतुर्थ चतुर्थांश में मान क्या होता है, प्लस होता है, बाकी सबका माइनस होता है। तो देखिए दोस्तों अब इतना याद कर लिया, लेकिन आपको इसमें कंफ्यूजन हो सकती है कि पहले में ऑल था या दूसरे में Tan cot था या तीसरे में साइन कॉस था। तो यहाँ पर इसको भी बिल्कुल प्रिसाइज वे में अगर याद करना हो तो आपको एक शब्द याद रखना है, ASTC। आपको ये याद कर लेना है, ASTC। ASTC का मतलब क्या होता है? A मतलब ऑल, यानी कि प्रथम चतुर्थांश। देखिए पहले पे ये दूसरे को रिप्रेजेंट, ये तीसरे को रिप्रेजेंट करेगा, ये चौथे को। ए का मतलब होता है ऑल, प्रथम चतुर्थांश में सारा मान क्या होगा, प्लस होगा। दूसरे चतुर्थांश में साइन और साइन का उल्टा क्या होता है, Cosec, इन दोनों का मान प्लस होगा। तीसरे में Tan और Cot का मान प्लस होगा। चौथे में Cosec नहीं, Cos और Sec का मान प्लस होगा। लेकिन अब इनको हम कैसे यूज करेंगे, कैसे मान निकालेंगे। जैसे आपको बताया गया था कि 90 तक तो आप याद कर लेंगे कि Cos 60 का डिग्री का मान पूछा जाए तो आपको पता होगा Cos 60 का मान क्या होता है, तो वैसे आप उसको रख देंगे। लेकिन जब आपसे पूछा जाए साइन या Cos 135 का, तो आप कैसे निकालेंगे? तो आप जानते हैं कि दूसरे चतुर्थांश में 90 से 180 तक होता है, तो इनको हम तोड़ेंगे, 90 और 180 में तोड़ेंगे। 90 और 180 में 35 को कैसे तोड़ेंगे? 35 135 में से 90 के कितना बचे, 45, यानी कि 90 प्लस 45 लिख सकते हैं। और यहाँ पर देखिए साइन 90 प्लस 45 उसको लिख लिया, साइन 135 को क्या लिख सकते हैं, साइन 90 प्लस 45। और साइन 90 प्लस 45 का मतलब हो गया दूसरे चतुर्थांश में। अब कैसे यूज करेंगे, अब ये दूसरे चतुर्थांश में है तो साइन 90 प्लस थीटा। अब यहाँ पर देखिए जब साइन 90 प्लस थीटा आ जाएगा तो यहाँ पर change करने का एक रूल होगा कि हम कैसे change करते हैं। तो चलिए पहले उसको हम change का रूल समझ लेते हैं कि किसको कैसे change करते हैं। तो जो साइन होता है आपका साइन थीटा, वो बदल जाता है कॉस थीटा में, और कॉस थीटा जो बदलता है वो आपका साइन ही में बदलेगा, यानी कि जो जिसका है वो रिवर्स हो जाएगा। Tan theta आपका बदलेगा कॉट थीटा में, और आपका जो सेक थीटा होगा वो बदलेगा Cosec थीटा में। यानी याद रखना साइन कॉस में, कॉस साइन में, Tan Cot में, कॉट Tan में, सेक Cosec में और Cosec सेक में। लेकिन इसको अगर सही से लिखा जाए तो आप क्या लिखेंगे, साइन 90 प्लस थीटा बराबर क्या होगा, कॉस थीटा। यानी कि अगर आपका हो जाएगा साइन 90 प्लस थीटा तो हम क्या लिखेंगे, कॉस थीटा। लेकिन दोस्तों हमने आपको बताया कि जो दूसरा चतुर्थांश होता है उस दूसरे चतुर्थांश में सबके मान क्या होते हैं, क्या होते हैं आपके साइन और Cos के धनात्मक होते हैं, बाकी सब के ऋणात्मक होते हैं। तो पहले हम इनको समझ लेते हैं कि कैसे धनात्मक कैसे ऋणात्मक बनता है। तो यहाँ पर अगर हम लिख लें कि साइन 90 प्लस थीटा और Cos 90 plus theta, यहाँ पर देखिए Tan 90 plus theta, तो यहाँ पर क्या होगा, तो साइन 90 प्लस थीटा हमने बताया कि साइन का change किस में होता है, साइन का change किस में, आपको यहाँ तक देखना है, साइन का change किस में, Cos में, हमने लिख दिया Cos theta. अब आप देखेंगे साइन, साइन क्या है, साइन का मतलब प्लस माइनस। तो आप जानते हैं कि दूसरे चतुर्थांश में साइन और Cos, Cosec plus में होते हैं। साइन का change किस में हुआ, Cos में, ये हमने लिख दिया। और साइन जो होता है प्लस में होता है, इसलिए यहाँ पर देखिए ये प्लस होगा। अब देखिए Cos का change किस में होगा, साइन में, तो यहाँ पर हमने लिख दिया साइन थीटा। अब दूसरे चतुर्थांश में साइन क्या होता है, प्लस होता है, बाकी सब ऋणात्मक। तो इसका मतलब ये Cos है तो ये क्या होगा, ऋणात्मक होगा, यानी कि Cos 90 plus theta बराबर माइनस साइन थीटा। अब Tan 90 plus theta आपको हमने बताया कि Tan को change किस में करते हैं, Cot में, तो हमने लिख दिया Cot theta. और यहाँ पर Tan जो होगा दूसरे चतुर्थांश में है 90 प्लस थीटा, क्योंकि 90 से ज़्यादा है, ठीक है, तो ये यहाँ पर क्या होगा, माइनस होगा। ऐसे कुछ भी लिख देते हैं cot 90 plus theta, cot 90 plus theta, cot का होगा change Tan में और दूसरे चतुर्थांश में, इसलिए क्या होगा, ऋणात्मक होगा, क्योंकि साइन और Cosec प्लस में होता है। अब यहाँ पर देखिए Sec 90 प्लस थीटा, तो Sec 90 plus theta, Sec का आप जानते हैं कि change किस में होगा, Cosec में, हमने तुरंत लिख दिया Cosec थीटा। लेकिन जो यहाँ पर क्या होगा, ये माइनस होगा, क्योंकि हमने बताया कि साइन और Cosec प्लस में होगा। अब देखिए Cosec 90 plus theta, Cosec का change किस में, सेक में, सेक थीटा में, और Cosec किस में होता है, प्लस में, इसलिए यहाँ पर कोई चिन्ह नहीं होगा। तो याद रखना sine 90 plus theta plus cos theta, cos 90 plus theta minus sine theta. तो दोस्तों कैसे आया, आपको विधिवत तरीके से बता दिया गया कि ये कैसे आया, चतुर्थांश से आया, एक्स अक्ष ऋण दिशा में से। यहाँ पर देखिए कैसे होगा साइन। अब देखिए जैसे यहाँ पर बात थी साइन 90 प्लस थीटा, तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं इसको, sine 90 plus theta. Sine 90 plus theta क्या होता है, Cos देखिए साइन 90 प्लस थीटा क्या होता है, Cos theta, theta की जगह पर यहाँ पर क्या है 45, यहाँ पर रख दिया 45, यानी कि cos 45 degree. Cos 45 degree का मान क्या होता है, हमने बताया आपको 0 से लेकर 90 डिग्री तक। तो 0 से लेकर 90 डिग्री तक आप जानते हैं कि cos 50 degree उसमें से आप उठाकर रख सकते हैं कि 1 क्या होगा आपका, 1 होगा, नो 1/√2 क्या होता है cos 45 degree 1/√2। ऐसे आप आसानी से मान निकाल सकते हैं। देखिए एक दो और देख लेते हैं क्या होता है, कैसे change होता है। अगर आपका आ गया दूसरे चतुर्थांश में, तीसरे चतुर्थांश में आ जाता है कि साइन आपसे पूछ लिया जाए 225 डिग्री, तो इसका कैसे निकालेंगे, साइन 180 प्लस कितना 45 डिग्री, तो साइन 180 प्लस थीटा। अब आप जानते हैं कि साइन 180 प्लस थीटा किस चतुर्थांश में है, 90, 180, 27, यानी कि 180 से 270 के बीच। तो ये आप जान रहे हैं कि 180 से 270 के बीच में है, यानी कि तृतीय चतुर्थांश में। तृतीय चतुर्थांश में क्या होता है, प्लस tan और cot, इसलिए साइन 180 प्लस थीटा क्या हो जाएगा आपका, change होगा। तो देखिए दोस्तों एक चीज़ कि 180 डिग्री जो होती है और 300, 180 डिग्री में no change होता है, मतलब एक साइन 180 प्लस थीटा जो होगा वो साइन थीटा ही होगा, लेकिन आपका साइन change होगा जाएगा, कितना होगा, tan तीसरे में प्लस होता है, यानी कि साइन क्या होगा माइनस, यानी कि साइन 180 प्लस थीटा बराबर माइनस साइन 45, और साइन 45 की वैल्यू क्या होती है 1/√2, चूँकि माइनस होगा इसलिए ये मान होगा। तो दोस्तों इसके बारे में 180 के 270 के बारे में और 360 डिग्री के बारे में हम अगली वीडियो में आपसे बात करेंगे। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।